हाई फ्रेंड्स वेलकाइं चानल फैड कनीशा तो दोस्तो शीवलिंग पर दूठ चड़ाते समय डाल ये तीन चीज़े दोस्तो खुल जाए किसमत के दर्वाजे जी है दोस्तो दोस्तो बगवान शीवक लोग अपने आरद्द के रूप में पूछते है ऐसा माना जाता है कि शीवक की भक्ति से सबी मनो कामनाय पूर्दी होती है भगवान शीवक को देवो के देवो के रूप में पूजा जाता है और दोस्तो उन्हें बोले भाबा भी कहा जाता है ऐसा माना जाता है कि शिव की भक्ती मातर से समस्ते पापों से मोक्ती मिलती है यहां बगवान शिव की भक्ती और उन्हें शिवलिंग पर कुछ चीजे चड़ाने से विशेश लाग की पुराप्टी होती है तो चेलिये जानते दोस्तों दूद के साथ ऐसी कौन सी चीजे है चीजे चड़ाने से दोस्तों आपकी किसमत के दरवाजे खुल जाते है तो दोस्तों यह चानने से पहले मेरे चानल को सबस्क्राइब आवशे करें बगवान प्रेस करके अल बटन पर क्लिक जरूर करें तो चलो शुरुआत करते हैं वीडियो से तो दोस्तों नमबर एक दूद में कच्चे चावल मिला पर शिव लिंक पर चड़ाए दोस्तों बगवान शिव और चावल का बहुती अच्छा स्यों गए शिव पुरान में लिखा है जो बगवान शिव को चावल अरपित करते हैं उनकी सभी मनुकामना पूर्ण होती है बगवान शिव को यदि आप दूद के साथ कच्चे चावल के अरपित करते हैं और इसे एक प्रमग पुजन सामागरी के रूप में भी माना जाता है। तील दो प्रकार के होते हैं काले तील और सफे तील खास दोर पर जब बात काले तील के आती है तब इसे पुजा की एक पवित्र सामागरी माना जाता है। और कई जगह पर काले तिल बागवान शिव के प्रसाद के रूप में वितरित किये जाते हैं। दोस्तो वही काले तिल यदि दूद में मिलाकर बागवान शिव का अरपित किया जाए तो ये आपकी जीवन में सुक सम्रूति लाता है। खास दोर से दोस्तो सोमार या सावन सोमार के मेने में दूद में काले तिन मिलाकर शिवलिंग पर चड़ाने से आपकी सारी मनोकामनाय पूर्ण हो जाती है और सारी परिशानी दूर होती है। और दोस्तो परिवार में आपका जीवन सुक और शांती से सम्रूती से भर जाता है तो दोस्तो अवश्य चड़ाए दोस्तो नमबर तीन दूद में चीनी मिलाकर शिवलिंग पर चड़ाए दो तो ऐसी मानता है कि शिवलिंग पर यदि व्यक्ति दूद के साथ चीनी मिलाकर चड़ाता है तो घर में सूक और समुरूते आती है यदि कोई व्यक्ति सावन या स्परतिक सुमार को दूद के साथ चीनी मलाकर शीवलिंग पर आरपीत करता है तो उसके सारी मनुकामनाय आवश्य पुर्णा होती है दूद और चीनी का मिसरन चंद्रमा का कारक मना जाता है इसलिए शिवलिंग पर ये मिसरन चड़ाने से चंद्रमा भी मजबूत हो जाती है और जिससे पापों से मोगती मिलती है तो दोस्तों ये खास उपाई यानि कि तीन चीज़े आवशे चड़ाए दोस्ताव क्यों ये कैसा लगा अच्छा लगा तो लाइक शेर और कमेंट्स ज़रूर कीजिगा और कमेंट्स में जैस्री मालक्षम नमा ओम नमस्षिवाद आणिवाद आणिवाद